अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? तो देखिए जी, आज के वीडियो में मैं बताऊंगी, मेरे पास 4oclock का प्लांट है जो मैंने सीड से ही ग्रो किया था। ये देखिए, आज मैं आपको बताऊंगी इस पर सीड्स कैसे हम कलेक्ट करेंगे और ये कैसे आपको इन दिनों ये बाहर पे होता है, इसमें कई कलर्स आते हैं। अगर मैं आपको बताती चलूँ इसके कलर्स के बारे में, और मैं सीड्स डालूँगी भी आपको बताऊँगी। ये देखिए, ये सीड है, इसी पे बन जाती है आसानी से। आपको एक बार परमानेंट प्लांट है ये, एक बार आप इसको अगर ग्रो कर लेंगी ना तो आपके पास ये सालों साल चलेगा। एक तरीक़े से आपको इसको ज़िंदा रखना होगा, इसको सपोर्ट देना ज़रूरी होता है। ये नाजुक होता है प्लांट, ज़रिए से उस पर ना ये टूट जाता है। और ये देखेंगे आप तो कितने सारे इसमें सीड्स बनते जा रहे हैं। डेली डेली कम से कम इस पर 20 से फूल खिल रहे हैं और वो सीड्स बनते जा रहे हैं। तो मैं वहीं पे नीचे ही उसके पॉट में डाल देती हूँ, फिर हमको मिल जाते हैं। तो वाइट कलर है ये मेरे पास, आप देखेंगे तो इसमें ना पिंक आता है, येलो आता है। आप अगर कटिंग से लगाना चाहे तो कटिंग से भी ये प्लांट ग्रो होता है जी। और ये आप देख सकते हैं ऐसे सीड्स इसमें बनते हैं और कलेक्ट कर सकती हैं आप। ये देखें, यहाँ पर भी सीड बनी हुई है, कितना प्यारा खूबसूरती है। देखिए इस फ्लावर में अल्लाह ताला ने दी है, आप देख सकते हैं। बहुत प्यारे फूल होते हैं और बहुत अच्छे भी लगते हैं। ये शाम के टाइम खुलते हैं। और ये देखिए आप, यहाँ भी एक सीड मुझे मिल गई है। तो ऐसे सीड्स आप कलेक्ट कर सकती हैं। ये देखिए बाजू बाजू में ऐसे गुच्छे में है, सो ये आते रहते हैं। पहले कलियां आते हैं, फिर कलियां खिल जाती है, फूल बन जाता है और फिर हमें सीड्स मिलती है इसकी। ये देखिए, ये प्रोसीजर चलते रहता है इसका। ये देखिए सीड देख रहे हैं आप, मैंने पूरी ना इसकी कटिंग कर दी थी एक्चुअली। अच्छा, ये बहुत वो हो गया था, प्लांट ओल्ड हो गया है मेरे पास, ये कम से कम 4 इयर्स हो गए ये चलते जा रहा है। तो ना इसकी मैंने पूरी कटिंग कर दी थी। तो ये जो न्यू है ये है एक ही उसमें गुच्छे के जैसे, ये छतरी के जैसे फैलता है ये प्लांट, आप देख सकते हैं। इसको सपोर्ट देना ज़रूरी है, मैंने सपोर्ट दिया और अब देखिए, अब डेली ये मुझे फ्लावर्स देते ही जा रहा है। ये देखिए कितनी खूबसूरती है ना, माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत फूल होते हैं इसके। और डेली आपके पास ये बाहर में रहता है, मतलब खिलते ही रहते हैं। देखिए अभी कलियां इसमें मौजूद है, ये झड़ जाएंगे फूल तो फिर वो खिल जाएंगे, फिर फूल झड़ने के बाद ही सीड बनते हैं। मैं यहीं इसकी सीड डाल रही हूँ, आप देख सकते हैं उसी के पॉट में। अच्छा बड़ा है ये मेरा प्लांट और बहुत अच्छी तरह इसमें फ्लावरिंग हो भी रही है। अगर आपको सीड्स मिल जाए तो आप सीड से भी इसको ग्रो कर सकते हैं। इसमें देखिए ज़रा सा अलग कलर दिख रहा है ब्लू, लेकिन बहुत खूबसूरत लग रहा है ना माशाल्लाह से, बहुत बहुत ज़्यादा खूबसूरत इसके फ्लावर्स होते हैं, आप देखेंगे।
बहुत कलर्स आते हैं मतलब इतने कलर्स आपको अब मिल जाएंगे ना कि मैं क्या बताऊँ। और मेरे पास ही फाइव सिक्स है, मैं सीड्स डालती जाऊँगी जो मैंने लास्ट ईयर कलेक्ट किया है। मैं कलेक्ट करके सीड्स रख लेती हूँ, तो आप रख सकते हैं। फिर आपके पास अगर ना हो प्लांट मौजूद तो आप फिर से उसको ग्रो कर सकती है। अब मैं ग्रो करना शुरू करूँगी जी, तो कंटिन्यूअसली मेरे वीडियोस आते जाएंगे, तो देखा करिए, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और मैं छोटे ही वीडियोस डालूँगी ताकि आप लोग फुल वॉच कर लें। तो ये एक रिक्वेस्ट है मेरी तरफ से आप लोगों से कि प्लीज़ पूरा फुल वॉच कर लें मेरे वीडियोस। ये देखिए माशाल्लाह बहुत खूबसूरत फ्लावर्स होते हैं, बहुत ज़्यादा खूबसूरत फ्लावर्स होते हैं और ये हमेशा मौजूद रहते हैं आपके पास, तो ज़रूर लगाइएगा। और थोड़ा सा मैं आपको साइड से के भी प्लांट्स बताती चलूँ। ये देखिए सोप क्लीन करना है, स्पाइडर प्लांट है, ये देखिए बहुत बड़ा हो गया है स्पाइडर प्लांट मेरे पास। इसका नेक्स्ट करूँगी मैं कुछ। और थोड़े प्लांट्स पीछे के हिस्से में ख़राब हो गए, ये देखिए सारा ढल गया है, इतने इसमें न्यू प्लांट्स आ रहे हैं। तो मैं अब इसको अभी करूँगी। ये देख रहे हैं अब नीचे भी पानी जहाँ से मिल रहा है ये प्लांट ले रहा है। बहुत बड़ा हो गया, बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया है ये प्लांट, तो मैं इसका भी कुछ करूँगी जी। तो यही था जी आज का वीडियो, उम्मीद करूँगी आप लोगों को पसंद आएगा। थोड़ा सा मैं ये भी बताती जा रही हूँ आपको। ये देखिए कितना बड़ा हो गया है ना, ये बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया है ये प्लांट। इसको भी मैं को अब रिपोर्ट करूँ, उतने से पहले कटिंग करूँगी और बहुत सारे इससे हमें प्लांट्स मिलने वाले हैं, तो मैं बहुत सारे लगा लूँगी। यही था वीडियो, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।